नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Parag tailor चैनल पर। देखिए दोस्तों, इस तरह का आपके पास अगर डिजाइनर ब्लाउज आता है तो आप बिल्कुल डरिए मत, बिंदास ले लीजिए। और मैं जो आज कटिंग बताने वाला हूँ उसे देख लीजिए ध्यान से और उसी प्रकार से आप डिजाइन वाले ब्लाउज की कटिंग करिए। मेरी गारंटी है, अगर आप मेरे इस तरीके से ब्लाउज की कटिंग करेंगे तो आपका ब्लाउज कभी भी बिगड़ेगा नहीं। ये जो ब्लाउज देख रहे हैं ना आप, ये है एक साड़ी का ब्लाउज। देखिए, लेकिन इसमें फ्रंट में और बैक में कोई भी कट नहीं है, ठीक है ना। लेकिन मुझे जो ब्लाउज बनाकर देना है, सामने के तरफ हुक हाई लगेगी और बैक में हुक हाई नहीं लगेगी। तो इस प्रकार से मुझे ब्लाउज बनाकर देना है, ठीक है। तो मैं इसके लिए आपको कटिंग सिखाऊंगा और इसके बाद जो स्टिचिंग का वीडियो आएगा ना, उसे भी ज़रूर देखिएगा। इसी ब्लाउज की स्टिचिंग कैसे कर सकते हैं अपन लोग, ये मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा और चलिए इसे शुरू करते हैं। सबसे पहले हमको क्या करना चाहिए, आप लोगों को मालूम है ना, नई वाली जो कटिंग हम कर रहे हैं उसके लिए कभी भी डायरेक्ट कपड़े पर ब्लाउज की कटिंग नहीं होगी। तो सबसे पहले इस ब्लाउज का मेजरमेंट समझ लेते हैं हम लोग। ब्लाउज की लंबाई है चौदह इंच, चेस्ट है थर्टी सिक्स, अपर चेस्ट इसका है थर्टी फाइव, कमर है इसकी अट्ठाईस इंच, शोल्डर इसका रहेगा फोर्टीन इंच, आर्म होल इसका गोलाई में पूरा रहेगा साढ़े पंद्रह इंच, आस्तीन की लंबाई साढ़े दस और आस्तीन की गोलाई रहेगी दस इंच। बैक नेक रहेगा इसका दस इंच और फ्रंट नेक रहेगा इसका साढ़े छः इंच। अब मैं आपको बताता हूं इसका हमको फ्रंट कितना रखना चाहिए और बैक कितना रखना चाहिए। देखिए, थर्टी सिक्स चेस्ट है, ये बॉडी मेजरमेंट है। इस पर आप वन इंच प्लस करेंगे जो कि लूजिंग के लिए होगा, और लूजिंग के बाद में आपका ये हो जाएगा थर्टी सेवन। और अगर हम फ्रंट कटिंग कर रहे हैं, अगर थर्टी सिक्स चेस्ट है तो यहाँ पर ढाई इंच प्लस करना है, यानी टू पॉइंट फाइव जीरो। क्लियर? ये बात आपको क्लियर समझ में आ गई होगी। अगर छत्तीस चेस्ट है तो आपको ढाई इंच प्लस करना है। कई लोगों की कमेंट आ रही थी कि सर हर साइज में तीन इंच प्लस और तीन इंच माइनस करना है क्या? तो ध्यान रखेंगे, अगर थर्टी सिक्स चेस्ट है तो आपको ढाई इंच प्लस और ढाई इंच माइनस करना है, ठीक है। कैसे करना है आप देख लीजिए। ये हमने ढाई इंच प्लस किया तो यह कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास थर्टी नाइन पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है। अब हमको फ्रंट कटिंग करना है, तो जैसे हमारे पास कितना आया थर्टी नाइन पॉइंट फाइव जीरो, इसका आधा करेंगे हम लोग, ठीक है। तो कितना आ जाएगा हमारे पास, आधा हो जाएगा इसका 19.75। क्लियर? कितना आ गया है? पौने बीस इंच। ठीक है, और इस पौने बीस को हम आधा करेंगे तो लगभग ये आएगा हमारे पास 9.75। ठीक है, ये एक आध सेंटीमीटर इधर उधर चल जाता है, हमारा कपड़े का काम है, कपड़े में एक सेंटीमीटर एडजस्ट हो जाता है। तो इसका जो फ्रंट कटिंग होगा ना हमारे पास 9.75 का होगा। अब आपको बताता हूं कि आप बैक कैसे निकालेंगे। अब चले आते हैं यहीं पर डायरेक्ट, ये 37 क्लियर है हमारे पास, ये मेन है, है ना, ये मेन में से आपको कम करना है। ठीक है, ये तो लूजिंग सहित हो गया ना, 37 लूजिंग है, 1 इंच प्लस कर दिया, 37 हमारा क्लियर आया हुआ है, 37 हमारा मेन है। ओके, अब यहाँ क्या करेंगे हम, यहाँ पर करेंगे माइनस। माइनस कितना करना है आपको, 2.50। क्लियर, आपको समझ में आ गया होगा। तो ये मेरे पास कितना बचेगा, ये बचेगा मेरे पास 34.50। क्लियर है ये। अब इसका हम हाफ कर लेंगे, ठीक है, तो ये आ जाएगा 17.25। अब इसका 1/4 निकालेंगे हम ऐसे, तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास, ये आएगा 8.6 यानी 60। ठीक है, तो 8.6 हो सकता है ये, कोई बात नहीं, बिल्कुल ऐसे रख लीजिए। तो 8.6 कैसे आता है, कहाँ आता है, चलिए देख लीजिए। अब आपको देखना है प्रिंसेस कट ब्लाउज में क्या-क्या चीज़ों का ध्यान आपको रखना है। सबसे पहले एक स्केल लगाएंगे हम यहाँ पर, तो सवा इंच मैंने यहाँ पर नीचे एक्स्ट्रा रख लिया है। अब आपको क्या करना है, ब्लाउज की लंबाई 14 है तो हमको 15 इंच पर एक मार्क लगाना है और यहीं से हमको स्लोप देना है 1 इंच और 1 पॉइंट। अब आपको यहाँ पर हुक हाई देना है तो आधा इंच आप एक्स्ट्रा छोड़ दीजिए। ये बात क्लियर हो गई है। यहाँ पर आधा इंच छोड़ा है, यहाँ पर सवा इंच छोड़ा है और ब्लाउज की लंबाई मैंने कंप्लीट रखी है, 14 इंच है तो 15 इंच। अभी देखिए यहाँ पर आपको एक मार्क लगाना है 14 इंच पर, यानी 14 इंच इसका शोल्डर है तो हाफ आएगा 7, 7 पर एक मार्क लगाएंगे और यहाँ से लगभग आधा इंच में एक पॉइंट कम एक मार्क लगाएंगे मार्जिन के लिए। ठीक है, ये चीज़ें ध्यान में रखना है। जैसे हमारा इसका चेस्ट आ रहा है, देखिए 9.8, मैंने 9.8 पर एक निशान लगाया।
और इन निशान को मैं यहाँ से ऐसे बॉक्स बना लूँगा। ये देखिए मैंने बॉक्स बना लिया है और इन निशानों को थोड़ा मैच कर लीजिए इसे ऐसे। अभी देखिए इसका शोल्डर चौदह इंच है तो गले की जो गोलाई रहेगी पौने तीन इंच रख लीजिए। मैंने इतनी पौने तीन रख ली है। इस निशान को यहाँ पर ऐसे मिला दीजिए, ये देखिए यहाँ पर, ये अंदर वाले निशान पर नहीं, ठीक है। अभी देखिए आपको निकालना है आर्म होल, यहाँ रखेंगे इसे, तो ये कितना आ रहा है, ये आ रहा है पौने तीन इंच और एक पॉइंट। तो इसमें से पॉइंट सेवन फाइव आपको कम कर लेना है और यहाँ रखना है कितना आ रहा है, टू इंच और एक पॉइंट। तो यहाँ पर टू इंच और एक पॉइंट रखना है। ध्यान रखेंगे ऊपर से नहीं रखना है, जहाँ से स्लोप की लाइन है वहाँ से रखना है, ओके। और यहाँ पर देखिए seven point five, seven point seven five यानी पौने आठ इंच। ध्यान दीजिएगा पौने आठ इंच पर एक मार्क लगाएंगे। अब यहाँ पर डेढ़ इंच लगाएंगे निशान, जो होगी हमारी मार्जिन ब्लाउज को जोड़ने के लिए साइड की। क्लियर है ये ये बॉक्स आपको समझ में आ गया होगा। और अब देखिए यहाँ पर ये रखा मैंने, ये लगभग पौने छः इंच है, तो मैं यहाँ पर तीन इंच में एक पॉइंट कम पर एक मार्क लगा लेता हूँ ऐसे, ठीक है। यहाँ पर अभी आप क्या करेंगे, ये जो निशान लगाया है ना, ये यहाँ लगा हुआ है, ठीक है, लेकिन कहाँ से जो चौदह इंच हमारा अंदर आ रहा है ना इससे, ठीक है, ऐसे। अब इस निशान को यहाँ से लेंगे ऐसे और सीधे यहाँ मिला लीजिए, ठीक है, ये हमारी गोलाई आ जाएगी बरोबर। अब ये ऐसे फ्रेंच कर्व को रख लीजिए यहाँ पर ऐसे मिलाकर और इस पर लगा दीजिए मार्क। क्लियर, ये बात आपको समझ में आ गई। अब देखते हैं आर्म होल। आर्म होल हमारा साढ़े पंद्रह है तो पौने आठ इंच आना चाहिए, लेकिन यहाँ पर दबाव के लिए कितना आएगा हमारे पास, आधा इंच शोल्डर में दबेगा ना उसके लिए। तो यहाँ पर ऐसे मिलाएंगे, ये देखिए कितना है, पौने आठ इंच। इस प्रकार से आपको आर्म होल की लंबाई गुलाई निकालना है। ध्यान रखेंगे 38 अगर साइज है तो तीन इंच बढ़ाना है आपको और तीन इंच घटाना है फ्रंट, और अगर 36 साइज है तो आपको ढाई इंच बढ़ाना है और ढाई इंच घटाना है। एक जैसे कोई भी कटिंग नहीं करेंगे, अगर एक जैसा मेजरमेंट नहीं है तो एक जैसे कटिंग कैसे क्या होगी, समझ गए ना आप। अभी देखिए चेस्ट 36 है, उसका वन फोर आएगा नाइन, ठीक है, जो मेन चेस्ट रहता है ना वो, और यहाँ से एक इंच इस पर प्लस कर लीजिए तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा टेन। क्लियर है, टेन इंच। यहाँ से आप तीन इंच नीचे रखिए एक बार और, ऐसे। ठीक है, ये क्यों रखना है अभी बताता हूँ। पहले टेन पर निशान लगाएंगे एक, ये है मेरा बस्ट पॉइंट। ठीक है, अभी आप देखिए यहाँ पर शोल्डर चौदह इंच है तो मैं लगभग पौने चार इंच पर यहाँ पर बस्ट पॉइंट की दूरी रखूँगा और इस पर मार्जिन दी जाएगी अलग से, प्रिंसेस कट ब्लाउज है इसलिए। यहाँ पर पौने चार है तो यहाँ पर सवा तीन इंच, आधा इंच कम करके रख लीजिए। फिर यहाँ रखिए एक स्केल को और ऐसे सीधा निशान उतार लीजिए। क्लियर है। अभी यहाँ से ऊपर से साढ़े पाँच पर एक मार्क लगाइए ऐसे, और इस साढ़े पाँच पे मार्क को आप ऐसे मिला लीजिए। ये हो जाएगी हमारे प्रिंसेस कट की कटिंग। बहुत आसान तरीके बताता हूँ, वीडियो को पूरा वॉच करिएगा और अगर चैनल पर पहली विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए। ब्लाउज की कोई भी प्रॉब्लम हो यहाँ पर सॉल्व हो जाती है। अभी देखिए यहाँ लगाएंगे एक मार्क पूरा। अभी ये हो गया आपका। आपको टक्स कैसे निकालना चाहिए ये यहाँ पर दिख जाएगा। और देखिए चेस्ट और अपर चेस्ट में फ़र्क कैसे आएगा, कितने इंच का आएगा, सभी चीज़ अभी कटिंग में बताने वाला हूँ। यहाँ रखेंगे इसे। अब देखिए इसकी कमर है 28 यानी सात, तो यहाँ पर सात पर एक मार्क लगाइए। यहाँ पर आपके पास कितना बच रहा है, पौने तीन इंच। यहाँ पर लीजिए, ये पौने तीन पर एक मार्क लगाइए ऐसे। क्लियर है ये। अभी देखिए इस जगह पर, ये मैंने बताया था ना आपको कि तीन इंच पर एक मार्क आपको और लगा लेना है टक्स के लिए, ध्यान रखिएगा। इसीलिए यहाँ पर कितना रखा आपने, पौने तीन, तो यहाँ पर कितना रखेंगे आप, दो इंच। ध्यान रखिए कितना रखेंगे यहाँ पर, दो इंच। यहाँ पौने तीन है तो यहाँ पर कितना रखना है, दो इंच। क्यों रखना है, आगे गुलाई देखिए। यहाँ से आप पॉइंट सेवन फाइव नीचे निशान लगाएंगे ऐसे। अभी देखिए आपको क्लियर दिखेगा कि हम टक्स को कैसे लगाते हैं। यहाँ रखेंगे हम, देखिए ऐसे क्लियर रख लिया हमने। और ये जो हमने पॉइंट सेवन फाइव नीचे रखा है ना, इस निशान को यहाँ पर ऐसे मिला लेना है। क्लियर समझ में आ गया आपको कहाँ से मिलाएंगे आप इस ड्राइंग को, यहाँ से पॉइंट सेवन फाइव नीचे। और इस तरफ देखिए यहाँ ले जाइए ऐसे कर कर, और कहाँ जाएगी अब हमारी गुलाई, ये जो नीचे से आया है ना निशान हमारा पौने तीन वाला, वहाँ पर ये ऐसे निकालना है आपको इसकी गोलाई।
समझ गए? ये प्रिंसेस कट बिल्कुल कटिंग का बेस्ट फार्मूला है, इसे आराम से सीख लीजिए, ज़्यादा टेंशन वाले काम नहीं है, बिल्कुल साधारण से कटिंग हो जाएगी आपकी। यहाँ पर देखिए ऐसे, ये ऐसे घुमाइए, बिल्कुल ऐसे, ध्यान से देखिए, ऐसे घुमाते हुए इसको हमको यहाँ पर ले जाना है। कहाँ पर ले जाना है? इस जगह पर। कितना आया ये मेरे पास? पौने छः इंच। ध्यान रखिएगा मैंने राउंड वाले को मेजर किया है। अगर आप ऐसे ही करेंगे तो आपकी फिटिंग बहुत अच्छी आने वाली है। अब यहाँ से लीजिए, ऐसे पौने छः पर रख लिया और इसको यहाँ रख दीजिए। क्लियर? ये कहाँ आया अपना? पौने छः इंच। ये यहाँ पर है और ये कहाँ आया है? इस जगह पर। ठीक है, अब इस निशान को आप यहाँ मिला लीजिए। कहाँ पर? ये जो हमारा फ्रंट वाला निशान है ना, इस पर। देखिए ध्यान दीजिएगा, बरोबर यहाँ मिला लीजिए। अब क्या करना है आपको, इस निशान को यहाँ से लेना है। देखिए कहाँ पर से, इस जगह से। और इसका निशान दिख रहा है आपको, ये वाला जहाँ क्रॉस है हमारा, वहाँ पर ऐसे स्केल को रख लेना है और इस निशान को ऐसे मिला लीजिए। ध्यान दीजिएगा कहाँ मिलाया मैंने, यहाँ पर से डायरेक्ट इस जगह पर, क्योंकि मार्जिन तो हमने आधा इंच एक्स्ट्रा रख दी है, लेकिन अगर आपको साइड की फिटिंग एकदम परफेक्ट चाहिए तो इस प्रकार से प्रिंसेस कट को कटिंग कर लीजिए। ठीक है, अब मैं इस फ्रंट को कटिंग कर लेता हूँ और इसके बाद आपको बैक कटिंग करके दिखाऊंगा, तब इसकी कटिंग होगी हमारी कंप्लीट पूरी। तो चलिए कितना कटिंग करना चाहिए इसके बाद देख लीजिए। ये हो गया क्लियर। अभी आपको इस टक्स को भी आपको कटिंग कर लेना है। यहाँ पर दोनों जगह मार्जिन आपको एक्स्ट्रा देना पड़ेगा, कपड़े पर काट के बताऊंगा, वीडियो को पूरा देखना। और यहाँ पर देखिए ये आ गई मेरी गोलाई। ठीक है, अभी इस चीज को यहीं रखेंगे ऐसे। अब आपको बैक की कटिंग बताता हूँ। अब आपको मालूम है ना कि हमारा वन फोर बैक का कितना आया है, बैक का आया है 8.6, यानी साढ़े आठ और एक पॉइंट पर, यानी इतना ये हमारा बैक आएगा। ठीक है, अब यहाँ से लंबाई नापते हैं। सबसे पहले मैंने पहले भी कहा है कि ब्लाउज की लंबाई बैक पर नापना है आपको, फ्रंट पर नहीं। तो यहाँ पर हमको लंबाई कितनी चाहिए, चौदह इंच लंबाई है तो पंद्रह इंच दोनों तरफ की मार्जिन मिलाकर इसको मार्क कर लेंगे यहाँ पर।
ऐसे। ये जो हमारा 8.6 वाला निशान है इसको ऐसे सीधा कर लेंगे यहाँ पर। अब इस भाग को लीजिए यहाँ पर, इसको कहाँ ले जाना है आपको, इस मार्क से मिलाकर देखिए ऐसे ये मिला लिया मैंने यहाँ पर, क्लियर दिख रहा आपको। ये देखिए यहाँ पर ये हुक हाई की पट्टी एक्स्ट्रा छोड़ दी है। इस भाग को यहाँ मिला लीजिए ऐसे, और यहाँ से देखिए इस तरफ इसको आपको ऐसे कैसे मार्क लगा लेना है। लगा लिया मैंने। अभी देखना है आपको कि आपको बैक की ड्राइंग कैसे निकालनी है। ये यहाँ पर निशान यहाँ पर भी लगा लिया, ऐसे हाथ रख लीजिए और इस भाग को आप ऐसे ले आइए। ये देखिए क्लियर, ये मार्क पे आ गया। ये कुटका है ना जो हमारा, इस मार्क पे आ जाएगा। जैसे ही मार्क पे आएगा इसको ऐसे निशान लगा लेना है। अब इस चीज़ को हटा दीजिए, यहाँ लीजिए ऐसे, ठीक है। अब ये देखिए ये जो निशान है, ठीक है, ये वाला, ये तो यहाँ आ रहा है, लेकिन हमने क्या बताया था आपको, इसको रखना है आधा इंच अंदर, जितना हमारा चौदह इंच पर मार्क था ना वहाँ पर ऐसे रख लिया और इस निशान को इससे मिलाना है। अभी देखिए यहाँ पर हल्की सी ड्राइंग देना है, तो ऐसे रख लीजिए फ्रेंच कर्व को उल्टा करके ऐसे, ये हो गई हमारी मार्किंग। अभी देखिए मैंने क्या कहा है, बैग में आपको जब भी बैग की कटिंग करेंगे तो आधा इंच बढ़ाना है हमेशा, ध्यान रखिए इस बात को भूलना नहीं बिल्कुल भी, नहीं तो आपकी ब्लाउज की लंबाई परफेक्ट आधा इंच कम हो जाएगी, आर्म होल भी बैग का परफेक्ट आधा इंच कम हो जाएगा। अभी देखिए यहाँ पर से ऐसे लगाएंगे मार्क पर टेप को ऐसे ऐसे, ये बिल्कुल पौने आठ इंच तैयार यहाँ पर आएगा और इसीलिए मैंने आधा इंच बढ़ा दिया है क्योंकि दबाव में ये इतना जाएगा। अगर हम इसको ऊपर आधा इंच नहीं बढ़ाएंगे तो हमारा बैक का जो रहेगा ना आर्म होल हो जाएगा कम, ब्लाउज की लंबाई हो जाएगी कम, ठीक है। तो ध्यान दिया आपने ये क्या करा है मैंने। अभी आपको निशान को ऊपर लाना है। अभी देखिए इसकी कमर कितनी है, सात इंच वन फोर, इसकी कमर है अट्ठाईस, वन फोर आएगा सात इंच। ये देखिए अब ब्लाउज का जो गला है रहेगा हमारा, तो दस इंच का गला है, तो साढ़े दस पर एक मार्क लगाइए ऐसे। यहाँ पर आपको पौने चार इंच रखना है और इस मार्क को सीधे लगा लीजिए। अभी देखिए यहाँ से हमको ऐसे लगाना है, सात इंच हमारी कमर है ना वन फोर में, और डेढ़ इंच यहाँ पर रहेगा हमारे पास दबाव का। तो देखिए ऐसे ही आपको कटिंग करना है।
क्लियर हो गया है। यहाँ से आप इसको कटिंग कर लीजिए, थोड़ा सा अंदर कर लीजिए, हमने साढ़े तीन पर रख लिया है इसको। ऐसे कटिंग हो गया है ये। अब ये सात है। अब क्या करना है आपको ध्यान रखना है, यहाँ से दो इंच ऐसे निशान लगा लिया यहाँ पर, ऊपर से सवा दो इंच करीब, और इस निशान पर इसको ऐसे मिला लीजिए। अगर बड़ा गला है तो ऐसे कटिंग करना है, छोटा गला है तो कैसे कटिंग करना है, सभी चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ एक के बाद एक पूरे वीडियो के माध्यम से। अभी देखिए यहाँ से गले की चौड़ाई कितनी कम करना है आपको, दो इंच। ये दो इंच पर एक मार्क लगा दिया और इस निशान को कट मार दीजिए ऐसे, ठीक है। ये देखिए इसको ऐसे पलटा लीजिए और यहाँ पर ग्लो लगा लीजिए, ग्लो की बहुत ज़रूरत लगेगी यहाँ पर, और इस निशान पर इसको मिला दीजिए। कहाँ है दो इंच हमारे पास, ऐसे रखेंगे, ऐसे ये लगा दिया हमने यहाँ पर ग्लो। अब इसको हम कटिंग कर लेंगे। देखिए यहाँ से ऐसे सीधा लिखाएंगे निशान, ये ऐसे, क्लियर है। ये दो इंच हमने छोड़ दिया है। गला अगर बड़ा है तो शोल्डर को दो इंच मैंने कम कर दिया है। अभी यहाँ पर आपको शोल्डर कितना रखना है, दो सवा दो इंच, और इसको पौन इंच बढ़ा दिया, यानी ये कितना हो गया है, तीन इंच यहाँ से। अभी देखिए यहाँ पर गले की चौड़ाई कितनी आ रही है, पौने तीन, और यहाँ पर कितनी आ रही है, सवा तीन इंच। अभी इस पर डिजाइन का गला बनेगा ना, इसके लिए आपको इसको ऐसे ही छोड़ देना है, ठीक है। अभी हम गला बाद में भी इसका कटिंग कर सकते हैं। ये देखिए इस प्रकार से, ये आपको समझ में आ गया है, ये गला भी कट चुका है। चलिए मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पर एक छटका लगा लेता हूँ ऐसे, और एक छटका हम यहाँ लगा लेंगे इस प्रकार से। ये हमारा बैक कटिंग हो गया है। और देखिए यहाँ पर एक इंच का डॉट एक्स्ट्रा आ चुका है यहाँ पर, ठीक है। अभी देखिए सबसे पहले आपको एक चीज़ और कर लेना है, ये जो है ना यहाँ पर इसको फ्रंट में ऐसे मिलाना है यहाँ पर, और इस तरफ देखिए ऐसे मिला लीजिए ऐसे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ये बैग हमारा इतना बढ़ रहा है, तो इसको क्या करना है आपको, ऐसे लगाकर सीधा निशान लगा लीजिए।
ऐसे। ये हो गया हमारा बैक और फ्रंट बिल्कुल बरोबर। ये फ्रंट है और ये है बैक। अभी देखिए ये बैक कटिंग हो गया है। अभी फ्रंट को कटिंग करिए। अभी इसको यहाँ रखिए। आपको क्या करना है आपको मालूम है ना, ये निशान है। और यहाँ पर देखिए ये जो ऊपर वाला निशान है ना हमारा टक्स का, उसको ऐसे मिला लीजिए। ये मिल गया है। अब इसको कटिंग कर देंगे ऐसे, और ये मार्किंग को जैसे घूम रही है वैसे ही थोड़ा और घुमा लेंगे। अभी देखिए यहाँ पर आपको एक काम करना है, ऐसे रख लीजिए। ये देखिए ऐसे है। और यहाँ से देखिए आप पौने दो इंच, पहले हमने बैग में गला बड़ा था तो दो इंच रखा हुआ है, और अब रखेंगे हम पौने दो इंच यानी वन पॉइंट सेवन फाइव। और इस निशान को आप क्या करेंगे, ऐसे रखिए, यहाँ ग्लो चिपका लीजिए थोड़ा सा ऐसे। ये हो गया हमारा ग्लो स्टिक चिपक गया है। यहाँ पर देखेंगे हम ग्लो स्टिक को चिपकाना है बरोबर। और यहाँ देखिए पौने दो इंच है तो यहाँ पर से ऐसे सीधा एक मार्क लगा लीजिए। ये लग गया है बरोबर, यहाँ से देख लीजिए। और यहाँ पर देखिए पौने दो इंच वाला जो निशान है वो कहाँ पर है, ध्यान दीजिए इस जगह पर। और यहाँ से क्या है हमारे पास, हुक हाई की पट्टी के लिए एक्स्ट्रा। क्लियर, ये बात समझ में आ गई होगी। अब देखिए यहाँ पर कट गया ये। अभी देखिए आपको अपर चेस्ट का टेंशन है ना, वो मैं अभी दूर कर देता हूँ। यहाँ पर कितना है हमारे पास, नाइन पॉइंट एट, समझ गए, यानी दस इंच में एक पॉइंट कम। अब हमारा ऊपर का जो अपर चेस्ट है वो कम रहता है, है ना, मालूम है ना आपको। तो लगभग यहाँ से आधा इंच यानी सवा नौ चाहिए, तो यहाँ रखिए ऐसे और सवा नौ आ जाएगा आपका फ्रंट। ठीक है, इसी प्रकार से blouse ki cutting आपको करना है। यहाँ पर अपर चेस्ट ऑटोमेटिक आ जाता है, यहाँ पर फुल चेस्ट ऑटोमेटिक आ जाता है, और जोड़ने के बाद बिल्कुल ही बहुत बढ़िया इसका शेप आ जाता है। देखिए ऐसे आपको समझ में आ गई होगी ये कटिंग कैसे है। बहुत ही अच्छी कटिंग है, अगर आप लेडीज़ काम करते हैं तो आपके लिए इसमें बहुत हेल्प होने वाली है। तो इस प्रिंसेस कट को मैं कटिंग कर लेता हूँ पूरी ऐसे। ये हो गया हमारा प्रिंसेस कट ब्लाउज कटिंग। दोस्तों अभी इसकी आस्तीन कटिंग करता हूँ मैं। यहाँ पर आस्तीन गुलाई है दस, तो आधा रखेंगे हम पाँच और डेढ़ इंच यहाँ पर दबाव के लिए। अब यहाँ देख लेंगे हम सात इंच पर रखेंगे एक मार्क ऐसे निशान को सीधे लगा लीजिए, इस निशान को भी सीधे लगा लीजिए। और यहाँ पर से देखेंगे हम साढ़े पंद्रह इंच का आर्म होल कहाँ जा रहा है, इस जगह पर। देखिए ध्यान से, ऐसे इस जगह पर ये मिला लिया मैंने। अब यहाँ से आधा रखेंगे हम ऐसे, और ये देखिए इस पर, ठीक है। अब यहाँ से हम ऐसे मिलाएंगे आधा इंच करीब में, और यहाँ पर देखिए थोड़ा मिलाते हुए हम ऐसे निकाल लेंगे और यहाँ पर, ठीक है। अभी इसको साढ़े पंद्रह आ गया हमारा। यहाँ पर ऐसे निशान लगाएंगे ऐसे, और यहाँ से देखिए मैं आस्तीन को थोड़ी सीधी कटिंग कर लेता हूँ ऐसे, और यहाँ से भी मिला लेंगे हम इसी प्रकार। ये देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ा सा जो गैप आ रहा था ना ये वाला, इसको कम कर लिया है और इसको कटिंग कर लेता हूँ। और इस तरफ देखिए क्या करना है, ऐसे ये मिल जाएगा फ्रंट का आर्म होल। और यहाँ रख लिया मैंने, सेंटर मिलाकर रख लिया मैंने यहाँ पर ऐसे, और इस पर आपको चला लेना है निशान। अब इस आस्तीन को मैं कर लूँगा कटिंग। मैंने यहाँ पर फ्रंट का आर्म होल का गड्ढा भी लगा लिया है, यहाँ पर सेंटर भी है। ये देखिए ये हो गई है आस्तीन की मेरी कटिंग। अभी अस्तर बाद में मुझे कटिंग करना है। अभी ये जो फ्रंट है ना, इसको मैं यहाँ से कटिंग कर लूँगा। इसका ऐसे सेंटर मिलाएंगे, यहाँ रखेंगे हम, तो देखेंगे तो इसकी लंबाई नहीं आ रही है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर गला भी हमको डीप चाहिए, दस इंच से कम गला कस्टमर को नहीं चाहिए। तो ये मैंने देखिए यहाँ रखा इसको ऐसे मिला करके, और ये जो बॉर्डर है ना, इसको मैं अलग से कमर पर लगा दूंगा। ये देखिए ये हमारा बैक कटिंग हो गया है, ये क्लियर है। ये मैं बैक का गला ऐसे कटिंग कर लूँगा। जब भी ऐसा गला रहता है ना, तो आपको ऐसे डिजाइन को मिला लेना है, ठीक है। तो इसको मैं कटिंग कर लेता हूँ पहले डायरेक्ट यहाँ से, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा बाहर कर लिया है और इसको कर दूंगा मैं ऐसे कटिंग, ठीक है। अभी मैंने यहाँ रखा है इस पर हाथ बरोबर से, और एक हेम्बर छोड़कर इसकी भी मैं कर लूँगा कटिंग।
ऐसे, ये देखिए ऐसे, जितना मैंने यहाँ रखा है ना इतना इसको सीधा यहाँ पर रख लिया है। ध्यान दीजिएगा कितना रखा है मैंने, इतना। ये सब चीज़ें ध्यान रखने की है, ध्यान रखिएगा, आपको बिल्कुल बरोबर ब्लाउज आ जाएगा। ये यहाँ पर रखना है और डेढ़ हेम्बर देना है यहाँ पर एक्स्ट्रा। इसको हटाता हूँ मैं पहले, ऐसे ऐसे, ये हो गई मेरी कटिंग। इस भाग को सीधा काट लूँगा मैं और यहाँ पर भी देखिए ऐसे, ये हो गया है बरोबर। ध्यान दीजिएगा, ऐसे रख लिया मैंने। और यहाँ से भी देखिए डेढ़ हेम्बर दूर से मैं कर दूंगा कटिंग, ऐसे। अभी देखिए ये साइड का भाग भी कटिंग हो गया है, ये फ्रंट का भाग भी कटिंग हो चुका है। अब इस फ्रंट को जब जोड़ेंगे ना हम तो ये ऐसे आएगा। ध्यान दीजिएगा कैसे आएगा ये, ऐसे, ठीक है ना, समझ में आ गया आपको। ये बिल्कुल ऐसा जॉइंट आएगा। अभी ब्लाउज को बनने दीजिए, फिर देखिए दोस्तों। अब मैं क्या करूंगा, ये मैंने कटिंग कर लिया है, अब इसको बहुत जल्द आपको बनाकर दिखाने वाला हूं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करना, और कोई बात अगर आपको समझ में आ गई होगी तो वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।